प्रतापगढ़ में पहली बार पाँच दिवसीय साध्वी कपिला गोपाल सरस्वती के श्रीमुख से भव्य गो कृपा कथा होने जा रही है। इसको लेकर आयोजक यहाँ तैयारियों में जुटे हुए हैं और क्या कुछ इस कथा के तहत आयोजन होने वाला है और प्रतापगढ़ में गायों को बचाने के लिए जो ये मुहिम चलाई गई है, जिसके तहत ये कथा होने जा रही है, किस तरह से कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार की गई है, हमारे साथ में कार्यक्रम के आयोजक भी हैं और यहाँ कार्यक्रम को संपन्न कराने के लिए जो टीम लगी हुई है उसके साथ में साध्वी जी भी जुड़े हैं। हम इनसे बात कर जानना चाहेंगे क्या कुछ तैयारी रहेगी और किस तरह से इस कथा की तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है और किस तरह से गोवंश को बचाने के लिए काम किया जा रहा है। हमारे साथ साध्वी जी जुड़े, हम इनसे नाम जानना चाहेंगे, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम बहुला गोपाल सरस्वती है।
तो जो ये कथा होने जा रही है ये कब से कब तक होगी?
ये कथा होगी बाईस फरवरी दो हज़ार तेईस से शुरू होकर के 26 फरवरी 2023 तक चलेगी और इस कथा की प्रथम कलश यात्रा होगी बाईस तारीख को सुबह साढ़े नौ बजे। रामकुंड से प्रारंभ होकर के अपने गुरुकुल, वैदिक गुरुकुल, ये जो दीपेश्वर भगवान का मंदिर है, यहाँ तालाब के यहाँ पहुँचेगी।
तो 22 तारीख को कथा की तैयारियों की शुरुआत में कलश यात्रा निकलेगी। हमारी अपील है कि इस गो कृपा और इस गो कथा का जो संपन्न होने जा रही है, इसकी कलश यात्रा में शहर की महिलाओं को अधिक से अधिक भाग लेकर और इस कथा को संपन्न किए जाने के लिए इस कलश यात्रा में भाग लेना चाहिए। हम आगे और बात कर जाना चाहेंगे किस तरह से कथा का आयोजन होगा और क्या कुछ तैयारी है।
कथा की तैयारी तो अच्छी है और कथा की तैयारी में साध्वी कपिला गोपाल सरस्वती दीदी जो कथा करेंगे, अपने धार्मिक नगरी प्रतापगढ़ की पहली इस मुहिम में ये गांव आया है जो धार्मिक नगरी भी है और इसमें जो ऐसे साध्वी दीदी हैं जिन्होंने कंप्यूटर इंजीनियरिंग कर रखा है और कंप्यूटर इंजीनियरिंग करने के बाद उन्होंने संन्यास लिया और त्याग करके घर बार का और मोबाइल का भी त्याग कर रखा है, सुख सुविधाओं का भी त्याग कर रखा है। ग्यारह वर्ष तक उन्होंने अनाज नहीं खाया है। 500 से अधिक उन्होंने कथाएं की हैं और त्यागमय जीवन है उनका और तपस्वी जीवन है। और ऐसी साध्वी जो जूते चप्पल सुख सुविधाओं का त्याग कर रखा है और उस साध्वी के मुखारविंद से आप सभी को कथा सुनने का सुअवसर प्रतापगढ़ की धार्मिक नगरी में मिला है।
तो प्रतापगढ़ में आयोजित इस भव्य श्री गो कृपा कथा के तहत यहाँ पर श्री वेदलक्षणा गो संदेश यात्रा भी निकाली जाएगी और इस यात्रा को लेकर क्या इस यात्रा का मकसद है और क्यों ये यात्रा निकाली जा रही है?
संदेश यात्रा का मतलब है कि जो अपने भारतीय नस्ल की गाय है, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं ओनली इंडियन काउस, जिसको लोग पशु समझते हैं और वो पशु नहीं है। वेदों में जिन्होंने महिमा गई है, तिलम ना धान्यम पशुवत ना गावा है, ऐसा संदेश लेकर के जो पथमेड़ा के पूज्य महाराज श्री दत्त शरणानंद जी महाराज, जो कि जयपुर से 22 तारीख को यात्रा शुरू करके 26 तारीख को अपने प्रतापगढ़ में पहुंचेगी। वेद लक्षणा का मतलब है कि जो वेदों में गाय माता का जो बखान किया है, उस गाय माता का बखान करने के लिए, उस गाय माता की दिव्य महिमा सुनाने के लिए 26 तारीख को आईएएस, आईपीएस और संत गण भी पधारेंगे और राजस्थान के विशेष गो भक्त जो गाय माता के ऊपर काम कर रहे हैं और जो गाय माता के ऊपर रिसर्च करके भी जो गो भक्त काम कर रहे हैं, ऐसे भी लोग यहाँ पर आ रहे हैं। इनमें पत्रकारों का भी सहयोग रहेगा, उनमें गाँव वालों का भी सहयोग रहेगा। पूरे राजस्थान से विभिन्न क्षेत्रों से गो भक्तों का भी इस कार्यक्रम में आवागमन होगा और हम सबको भी इनका लाभ लेना है।
राजस्थान गो सेवा समिति एवं गोभक्त प्रतापगढ़ द्वारा आयोजित ये कथा 22 फरवरी से 26 फरवरी तक चलेगी और कथा शहर के दीपेश्वर मंदिर और दादावाड़ी के नज़दीक स्थित पंडाल में यहाँ इसका कथा का आयोजन होगा। कथा प्रातः सवा बारह बजे से तीन बजे तक चलेगी और पाँच दिवसीय इस आयोजन में शहर भर के श्रद्धालु एवं आसपास क्षेत्रों के, ग्रामीण क्षेत्रों के महिलाएँ पुरुष पहुँचेंगे जो कथा का आनंद लेंगे। श्री वेदलक्षणा गो संदेश यात्रा के तहत 26 फरवरी को यहाँ मंगलमय कार्यक्रम आयोजित होंगे, जिसके तहत प्रातःकाल 6 बजे सुरभि संकीर्तन व क्षेत्र की सफाई होगी, जिसमें गुरुवर भी स्वयं मौजूद रहेंगे। यहाँ प्रातःकाल 8 बजे नंदी पूजन अर्चना व सुरभि महायज्ञ होगा। वहीं प्रातःकाल साढ़े दस बजे वेदलक्षणा गो महिमा सत्संग सभा होगी और दोपहर तीन बजे गोव्रती और भोजन प्रसादी होगी। तो हिंदुस्तान भर में गौ सेवा को बचाने की मुहिम चली हुई है और देश भर के नामी गिरामी साधु संत गायों के बचाने की समय समय पर अपील करते रहे। हम इस कथा में मौजूद साध्वी जी से जानना चाहेंगे किस तरह से इनके द्वारा और इनके गुरुवर के द्वारा और किस तरह से संस्था के द्वारा जो मुहिम चलाई गई है और क्या कुछ गायों को बचाने के लिए इनके द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं।
यह यात्रा जो वेदलक्षणा की गो संदेश की जो यात्रा है, ये कम से कम आज के 20, 25, 30 साल पहले से शुरू हुई है, जिसमें पथमेड़ा बाबूजी ने केवल मात्र पाँच गाय माता को बचा करके और उन गाय माताओं से सेवा शुरुआत करके जिनके पास एक फूटी कौड़ी नहीं थी और उसके बावजूद भी गौ माता की सेवा उन्होंने की और आज विश्व भर में इनकी गौशाला, इस गोधाम की शाखाएँ बढ़ गई हैं। अनेकों अनेक जगह इनकी गौ सेवा हो रही है। इन्हीं के तत्वाधान में ये गो संदेश यात्रा निकली हुई है। साथ ही साथ इन्हीं से प्रेरित होकर के पूज्य गुरुदेव भगवान, दाता भगवान से प्रेरित होकर के इकतीस वर्षीय गो पर्यावरण चेतना पदयात्रा का बीड़ा उठाया है और विश्व में सबसे पहली और विश्व की सबसे बड़ी यात्रा है, जो कि इस यात्रा में चार हजार से ऊपर गौशालाएं खुल चुकी हैं और अस्सी हजार किलोमीटर गुरुदेव भगवान स्वयं पैदल चले हैं। तीस साल हो गए गुरुदेव को अनाज खाए हुए को, गुरुदेव अनाज ही नहीं जिमते हैं और दिन भर गौ माताओं के लिए जागरण और रात का जागरण भी होता है और दिन भर जहाँ लंबा भी चलना होता चलते हैं। एक घंटे का भी गुरुदेव भगवान विश्राम नहीं करते। कई समय ऐसा भी आता है कि गुरुदेव भगवान सहन भी गाड़ी में ही करते हुए और चलते रहते हैं। अस्सी हजार किलोमीटर चलने के बावजूद अब गुरुदेव ने गाड़ी का प्रयोग किया है और विश्व में भारत का जो गो संवर्धन का जो बीड़ा उठाया है दत्त शरणानंद जी महाराज ने, उसके संयोजक और उसके प्रभारी गुरुदेव को बना रखा है और प्रत्येक गांव में जाकर के गौ माताओं का संदेश दे रहे हैं और गौ माता से जुड़ी बातों को किसानों को, गृहस्थियों को और गौ माता से जो इलाज होते हैं वो इलाजों को लेकर के चल रहे हैं। और इन्हीं के साथ साथ पूज्य गुरुदेव भगवान और दत्त शरणानंद जी काफ़ी संतों के साथ में और अपने लवाजमे के साथ में यहाँ पथमेड़ा पत्र प्रतापगढ़ की धार्मिक नगरी में पधार रहे हैं छब्बीस तारीख को।
पाँच दिवसीय गौ कृपा कथा के आयोजक समिति के साथ हम जुड़े हुए हैं। हम बात कर जानना चाहेंगे आयोजकों द्वारा क्या कुछ तैयारी की जा रही है और किस तरह से इस कथा को संपन्न किया जाएगा, इसके लिए क्या कुछ तैयारी की गई है।
प्रतापगढ़ धर्मनगरी होते हुए यहाँ कंटिन्यूड भगवान और धर्मनगरी के कार्यक्रम चलते रहते हैं। इसी दरमियान हमारे को एक सौभाग्य प्राप्त हुआ है। गुरुदेव के आदेश अनुसार श्री जगदीश दास जी गोपाल जी भैरव उपासक और युवा संत द्वारा हमें आदेश मिला है और उनकी सेवा का करने का मौका मिला है कि बाईस तारीख से गो कथा का आयोजन प्रतापगढ़ में यहाँ सेवा का मौका मिला और कथा आरंभ होगी। और 26 तारीख को राजस्थान एशिया की सबसे बड़ी पथमेड़ा गौशाला है, जिनके संत दत्त शरणानंद जी खुद पधारेंगे यहाँ पे, महामंडलेश्वर जी। और 26 तारीख को सुबह से ही प्रातःकाल से कार्यक्रम चालू हो जाएगा वेद लक्षण यात्रा को लेके। सुबह नगर की पूरी 50 संत उनके साथ पधारेंगे। संतों द्वारा प्रताप का नगर भ्रमण होगा, जहाँ साफ सफाई नहीं होगी वहाँ संतों द्वारा आदेश किया जाएगा, निर्देश दिया जाएगा सफाई के लिए। और राजस्थान सरकार के 25 से 30 आर एस I P S अधिकारी जो रिटायर्ड हैं, राजस्थान गौ सेवा से जुड़े हुए हैं, वो भी इस कार्यक्रम में हमें शिरकत करेंगे और यहाँ के मार्गदर्शन देंगे कि गायों के लिए सरकार द्वारा क्या-क्या सुविधाएं दी गई है, समय समय पे अपन आप क्या ले सकते हो, और जो गोचर भूमि लोगों ने कब्जा कर रखा है उसके खाली कराने के लिए और गाय माता को कैसे बचाया जाए, सरकार द्वारा क्या-क्या सुविधा मिलेगी, ये ये यहाँ पे इस कार्यक्रम के हमें उनके उनसे शिक्षा मिलेगी और कार्यक्रम सीखेंगे। जय गौ माता की।
मात की।